हरे क्रिशना हरे क्रिशना हरे क्रिशना हरे करे शोगत है कि अ कि आज के राम कथा में तो हम लोग आज चर्शा कर रहे हैं वालमिकी रामायाड इसके वालकांड चैप्टर नमबर 13 13 अध्याइसे दर्शत गोश्ट टूदा सेक्रिफीशल है रहे रहे हैं तो यग्य साला में दर्शत महराज जाते हैं यग्य की तैयारिया करके यग्य स्टार्ट करने चाहिए वान इसनिक्दा सुहिंद महियं गुरुष्य परमो महान वद्वयो बोद्वयो भवता चैवा भारो यग्य से चोट्यताहां की वसे स्टुमुनी को इसे सुरूप से संबोधित करते हुए वो बोल रहे हैं कि आप हमारे वेल विशर हैं सुख्चिन तक हैं हमारे आप इसके रिस्पॉंसिलिबिटी ले करके यग्य को प्राणम कराना चाहते हैं वसे स्टुमुनी के द्वारा तथे तीचा सराजानम अब्रवीद्विजे सत्तमा करिशे सर्वम एवेतत भवतायत्समर्थितम आपने जो भी प्राथना किया है इस यग्य को इस सुरुवात करने के लिए मैं करूँगा ततो अब्रवी तुचान वृद्धान यग्य कर्मशू निष्ठितान स्थापत्य निष्ठितां शैव वृद्धान परमधार्मिकान कर्मान तिकान सिल्पकरान वर्दकेन खंकान अपी गनकान सिल्पिनस्चेवत थैवनत नर्तकान तथा सुचिन सास्त्रविधा पुरुशान सुभा हुशू शुटान He then spoke to the senior toysborn their experience in the performances of sacrifices, those who had been engaged by kings in the past as supervisors for procuring sacrificial ingredients, elders firmly adherent to Vedic Dharma, full-time laborers, manufacturers of bricks and so on, carpenters for making the sacrificial implements and pillars, excavators for digging lakes, ponds and the like, writers, painters, actors expressing mellows, dancers expressing attitudes as well as very well learned persons who were pure knowers of the sacrificial guide books as follows. तो वसिष्ट मुनी को जब अनुरोध किये कि यग्या को चालू करने, को चालू करें, प्रारम करें, तो वसिष्ट मुनी अब, जो है, वहाँ उसी यग्य में अपना अपना अलग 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 प्रकार से सहयोग देने वाले, बिन्न बिन्न प्रकार के विक्तियों को एड्रेस कर रहे हैं, तो इस प्रकार से बोल रहे हैं, जिसमें कौन-कौन है, यहाँ पर वननर किया गया है, कि जो सीनियर ब्राम्मन है उनको जो की काफी अनुभवी है यग्य को करने के लिए करने में और साथी साथ में जो किंग्स अलग-लग राज्यों के देशों के राजा भी वहाँ पर उपस्तित है सुपर्वाइजर के रूप में और सेक्रिफिशल इंग्रेडियन्स को परदान करने में और जो एल्डर्व हैं कुछ यानि गुरू वर्ग है उनको फिर लेवर हैं वहाँ पर और ब्रिक्स कार्पेंटर्स मैनिफेक्स को बनाने वाले कारपेंटर्स हो गया इस प्रकार से जितने भी लोग वहाँ पे इसी यग्य को करने में छोटे से ले करके बड़े से बड़े वेक्टी सब को एड्रेस करते लिए वाल में खिये है सुरी वो सिष्टर इसी इस प्रकार से उनको संभोधित कर रहे है यग्य कर्म समीहंताम भव वाहिए से लगवाँ तो राज सासनात इस्टका बहुसाह श्री सेघ्रम आनियत आमिती ओन दॉडर की बिजी विद दे शेविद्धे शेंवर् गांट एन्ट विद्धे लिंग सेवरो तॉजंस ऑप एट वर्सेम झाल्ट श्रीश्डले सेवर्ण थे श्रीश्डग अब की लिए उनके जो लोग भी वहां पर उपस्थित हैं उनके जो भी करतब बहुंकर देते हैं उनको ब्रीस्ट जो हाँ पर उनको आगय === कि जो भी सामागरी की ज़रुत है वो आप एकत्रित कराईए पुर इसके बाद जो ब्रिक मनिफेक्चर से इंट बनाने वाले उनको आग्या देते हैं और आगे की श्लोकों में फिर और आगे वर्णन कर रहे हैं कि आपकार्या क्रियान्तांचा राग्यां बहुगुनान विता ब्रामना वस्थाश चैवा करतब्या सत्साः सुभा शुबाद वा फॉर्ट एक्स बिल्ड अकुमडेशन उप्स प्रमाना शुट इस वाल पर सी स्जाजा ओं को भी आग्या दे रहें कि आप एक्सिलेंट फी ब्राह्मन आये उनको रहने के लिए निवासिस्थान बनाईये। बहु गुणान विता आपकार्रे अंडिकेश्ट एट रिशिदेंचिल फैसिलिटी इस फार किंग शुट बी कंसेक्टेट और दे शुट बी एक्सिलेंट ने शुट बी तॉल और वाइड ओके तो ये ब्रि इस तरह से यानि एक यग्या को करने के लिए बहुत सारी चीज़े उसमें इंवाल रहती है उसमें जो पाटिसिपेट करने के लिए कई लंबे समय तक चलता है कई-कई महीने और कई बार तो कई साल भी लग जाते हैं एक यग्या को करने में इसलिए ये सारी फैसिलिटीस जो है प्रोवाइट करना उनको वो भी एक यग्या का पार्थ है भक्षान पानेर बहु भी समुपेता सुनिष्ठिता तथा पार जन्या स्यापी करतब्या बहु विस्तरा दोस हाउसे शुट बी वेल एक्विट सेवरल हाट फूट्स ग्रेंस ट्रिंग्स एं फॉमली कंस् तो यह सारे अरेज्मेंट होने चाहिए यग्यों में जो पार्टिसिपेट करने वाले हैं जो भी लोग अपना कंट्रिबूशन देने वाले हैं उनके लिए लिविंग कंडिशन्स प्रॉपर होनी चाहिए इससे हमको यह भी सिक्षा मिलते हैं हम लोग कहीं पर कुछ प्रो होना चाहिए एक जिम्मेदारी होता है था हाउस इस प्रकार से निवास इस्थान बनाए जाने चाहिए आगतानाम सुदुराच्या पार्थिवानाम प्रथक प्रथक वाजिवारन सालाश्या तथा सैया ग्रहानिचा पतानाम महदावासा वैदेस वैदेस इकडिवासिनाम तो मिश्स रूप से जो लोग दूर आए हैं से राज लोग जो अन्न देसों से दूर देसों से आए हैं उनके सौलजर्स के साथ उन सब के लिए और उनके घोड़ों के लिए हाथियों के लिए सब के लिए निवास इस्थान टॉपर तरीके से बनाना चाहिए कि प्रोवाइट करना चाहिए इसलिए एक यग्या जैसे यश्वमेद यग्य हुआ राज्वी यग्य हुआ जो बड़े-बड़े यग्य होते हैं जो चक्रुक्ति समराथ करते थे जिसमें पूरे प्रित्वी सब के लिए प्रॉपर एकुमडेशन फैसिलिटी लिविंग कंडिशन सब प्रोवाइट करना होता है इसलिए बहुत बहुत ज्यादा खर्चिला होता है यह जो यंग्य करते थे पहले किसा में तो साधारन राजा इसको कर भी नहीं सकता है यह होता है तो ऐसे जो अश्वम में द्यग्य करता है तब वह इंदर बनता है आप समझ सकते हैं कितना कठिन का रहे हैं क्योंकि लाखों लाखों नी करोडों की जंख्या में आते थे कई बार लोग और उन सब को एकॉमडेशन प्रिशादम फैसिलिटी सब देना होता था कोई भी नाराज नहीं होना चाहि यग्य में फैसिलिटी तो यग्या सफल हो जाएगा खतम हो गया वहीं पर फिर तो इतना कठिन का रहे हैं सव असुमडेशन यग्य करके फिर इंदर के पाद को प्राप्त करने हैं लेकिन अगर कोई क्यों एक यग्य कर लेता है हरी नाम संकीतन यग्य है उसमें कुछ करने मातर से मातर से ज्ट सो और सफुमेद यग Beetle क्या हें जारों करोड़ां को जादा मातव कौन को प्राप्त कर लेता है कि ऐसा मूर ketty यह साौकर्ण के भुटत किया जाना चाहिए अगर कोई बोले कि हरी नाम जब बहुत महत्वपूर्ण है इतना लावदायक है करोड़ो अशुमेद यग्ये के बराबर है तो वह भी क्या है वह अम्राज के डंड़े हैं डंड़ पाने के योग्या है उसको भी अम्दूत के पास भेज़ देना चाहिए को चक्रवति समराट राजा महराजा उन लोगों ने जो यग्ये किये हैं जैसे युदिश्य महराज राजसु यग्ये किये थे यह कोई इतना आसान यग्ये नहीं था बहुत उसमें खर्चा हुआ था और सारे राजाओं के उपर विज़ेख राप्त करने के पश्चात वो अगे समपन्य हो लिया नहीं क्या-क्या उसमें ज़रुत लगने सब यहां पर दिया हुआ है अवासा भभक्षावे सर्वकाम है रुपस्थिता तथा जा नपटस्या पी जनस्य भघौसो बैनम् Aft सब्सक्राइब करना चाहता है तो उसके लिए भी प्राइब करना चाहता है उसके लिए भी प्राइब करने के लिए और उनको एंज्जाए करने के लिए औब्जेक्स गालेंड सेंडल रूट पर यह सारी चीज़ें होनी चाहिए इतना यह डिफिकल्ट है देटास दातव्यमन्नम विधिवत सत्कृत्यनतुलीलया फूट शुट बी गिवन इंचैरिटी अकॉर्डिंटु दे स्क्रिप्ट्र रूल्स और विथ रिस्पेक्ट नॉट प्लेफुली यह एक रूल है जो भी आते हैं उनको किस तरीके से प्रशाद देना चाहिए गिवन इंचैरिटी दान के रूप में देना चाहिए पूरे सम्मान के साथ ऐसे घस्ते खेलते हैं यह सारी चीज़े फोट शुट बी इविवन विद रिस्पेक्ट नॉट प्लेफुली यह सारी चीज़े बातों को ध्यान में रखना पूटता है कि कोई भी जो गेस्ट आया है उ अगर वासंतुष्ट होगा तो फिर यग्या खतम यग्या सफल नहीं माना जाता सर्व वर्णा यथा पूजाम प्रापनुवंति सुसत कृता ना चावाग्या प्रयोक तब्या कामक्रोध वसाद अपी अरेंज फॉर आल वर्णास तु बी ओनर और रिस्पेक्टेड नो इ गाएंगे वहाँ पर क्योंकि कोई लेवर भी है तो सूद्धर वैश्यों घक्रय घांटान के साथ वनका संवान क करना चाहिए उनको रिसपेक्टों परींप करना चाहिए उनके कि लिए सारीं फैसिलिटी ओने इस किसी को कोई इंसर्ट नहीं देना चाहिभी वे लो वेर वोर्ना थार वेक्षितो निए होन। इसे खुड़िए होन। होते हैं। इस स्टीर वेड़िए ने लिए थे विए आयो और रिएदेखिटी कि अच्ट्रा वटुड़ूरूर। इस प्रकार से यह महत्रपून एक अंग है जिसको करना कोई कर नहीं सकता है इसलिए यह सारी जो है संबोल नहीं है अशुमेद्य यग्य जो है और या राश्यू यग्य यह सब तुदूर की बात है चोटे-चोटे यग्य भी करना संबोल नहीं है यह सारी छिज्जों का ध्यान रखना होता है यज्यकर्मनिये व्यग्रा पुरुषा सिल्पिनस्तथा तेशाम अपि विसेशेना पूजाकार्य ताक्रमं तेचाश्यु संब्रता सर्वे वशुभिर्भो जनेनच्षा Those persons who are busy with the sacrificial work as well as the artisans should also be honoured with great respect according to their superiority. All of them should also be satisfied with wealth and food. सबको प्रशूर्मात्रा में धन्संपत्ति, खाद्यपदार्थ और सम्मान प्रदान करना चाहिए जो लोग यग्यों में जिस भी रूप में busy हैं, जिस भी रूप में अपना योगदान दे रहे हैं, उसमें से कोई बिदी सटिस्फाइड नहीं होने चाहिए यथा जर्वं सुवीतं नकिंचित परिहीते तथा भवंता कुरवंतु प्रीतिस इक्देन चेतसा, विट माइंड स्मॉइस्टेंड विट अफेक्शन, जो भी वहां पे रिस्फोंसिबिलेटी यग्यों को करने के रिस्फोंसिबिलेटी लिए, कि प्रेम से सभी लोगों को अधर सम्मान के साथ रिसीट करते हुए, इसी अग्यों में जो भी जरूए थे वो करना है। तो वह से स्टमॉनी ने जैसे आदेश दिया, तो सब लोग अपने अपने रिस्फोंसिबिलेटी इस की तैयारी करके उनको वापस आखे रिपोर्ट किये, ये भी एक महतपूंच चीज है। कि जब हम कोई भी सेवा करते हैं, चाए यातरा हो या कोई प्रीचिंग प्रोग्राम हो, प्रोजेक्ट हो, तो सुपीरेर हमको आदेश देते हैं, या बताते हैं इसी तरीके से करना है। तो वो करने के पश्चाद फिर वापस रिपोर्ट करना चाहिए, बताना चाहिए, कि हाँ आपने जैसे सब बोला था वैसा सब अरेज्मेंट हो गया है, ऐसा नहीं कई बार बक्त लोग कर तो देते हैं, लेकिन बताते ही नहीं है, तो इसलिए फिर आगे का इंस्ट्रक्श रिपोर्ट का, यह थोकतम तत कर इश्या मोनकिंचित परिहास यते, वी विल डू एज उसे, वील नॉट लीव एनिफिंग, वील नॉट लीव आउट एनिफिंग अंडन, तो आप और भी जो कुछ बचा है, आप जो भी बोलेंगे, हम करेंगे, कुछ भी अंडन नहीं रह निमंत्रस्दवा, निर्पतेन, पित्वयाम, ये इच्छधार में का, दन वसिष्टा कॉल सुमंत्रा, जो की प्रदान मंत्री हैं, में मुख्य मंत्री हैं, जर्षत महराज के उनको बूला करके वसिष्टा बोलता है, कि अब आप सारे राजाओं को पूरे प्रिफ्वी से आमंत्रित कर दीजें, वो आ सकते हैं, ब्रामनान, शत्रियान, वैश्यान, शूद्राम्शे वसहस्रसा, समान यस्वा, सत्कृत्या, सर्वदेशे, सुमानवान, रिस्पेक्ट्फुली इनवाइड आल में, ब्रामना, शत्रियास, वैश्यास, शूद्रास, बाइद थाउजंस इन आल लैंड्स, अज्जारो की संख्या में, सारे पूरे प्रिफ्वी में जो ब्रामन हैं, शत्रिया हैं, वैश्या, शूद्रे हैं, उनको आप बड़े ही सम्मान पूर्वक इनवाइट करिए, और यह सारी फैसिलिटीज प्रवाइट करके उनको आपर तरीके से सिचुएट करें, तो इस प्रकार का जो है, आदेज, दे देते हैं, अब बाकिया हम लोग कल आगे चर्चा करें, ओके, आरे कृष्णा, थैक् तो शाम की चर्चा में मैं कुछ आइड करना चाहूँगा, जिसे आपने बताया है कि हर्मान जी को एक रिफी ने शराब दे दिया था, करन को दिया हुआ था, पर हनवान जी को मंत्रों से बांदा गया था, कुछ समय के लिए, पर जो रोज पढ़ने पर उन्हें कहा गया था, कि मंत्र उप्चार से ही उनकी शक्तिया आबस दी जाएगी, वापस आदेगी, हाँ, तो जब जरूद पढ़ा था, तो फिर जामव कर सकते हैं, कि जो भी बक्तों को उक्षति हुई यहानी हुई, तो भगवान उनको प्रोटेक्शन दे, हम लोग प्रात्ना करते हैं, भगवान से हारी प्रिश्ण महामंत्र बोल करके, कि भगवान जो भी भग्त लोग, इस पिसले अगर किसी का सरीर छूटा है, या कुछ बहुत ये ऐसे आसाहा इस्तिती म हैं, तो भगवान उनको शक्ति दे, प्रेड़ना दे, और जो सरी छूटे हैं जिन वक्तों के, तो भगवान उनको अपने चरण कमलों के सेवा में लगा के रखें, फॉर्दर प्रोग्रेस दूर्स कृष्णा कॉंसेस्नेस, ठीक है, यह हमको प्रात्ना करना चाहिए, हरे क तो अफ्कोर्स भगवान को समर्फित करना चाहिए, और ना कैवल इस इस्सिति में, हर इस्सिति में समर्फित परना सभना कर ना हाएंग। आज की जो इस्तिति है यही ऐसी गंभीर सिति है जिसमें संवर्पन करना चाहिए हम गर ऑगर कर दोपर किलास में जो हो रहा है उससे कोई ज्यादा अच्छी सिति में नहीं हम लोग बस अंतर इतना है कि उनको प्रकाट रूप में दिख रहा है तो वह अभी ज्यादा सरन्ड बदाम नतेशाम, every step we have dangers, हर छण हमारे जीवन में डेंजर है, रादर हम लोग ज्यादा dangerous situation में हमको यह realize नहीं हो रहा है, क्योंकि उनके जीवन में तो कस्ट आया, तब उनके एक मात्र जो आश्यां बवान है, तो तो निरंतर वो भक्त लोग जो भी पचे होंगे, वो निरंतर क्रिश्चा का इस्मरण कर रहे होंगे, लेकिन हमारे जीवन में यह जो sense gratification रुपी poison है, comfort, comfort zone जो है, यह so called protection, so called security या जो so called facilities for sense enjoyment है, यह हमारे लिए poison की तरह है, और हमको जो है, यह obstacle create करता है क्रिश्चा के प्रतिसरन नगत होने के लिए, तो इस प्रकार के जो भातसे हैं, बलकि वो ज्यादा अच्छे हैं, कि कम सकम वो भक्तों को जो है, क्रिश्चे के प्रतिसरन नगत होने के लिए opportunity तो देते हैं, और हम उनसे भी ज़्यादा बेकार इस्तिति में इसलिए हैं क्योंकि हम मारा जीवन अभी materially जो है, सो कॉल्ड कमफोर्ट जोन में चल रहा है, सो कॉल्ड जो है, सिक्योर जोन में है, इसलिए हम को कोई फर्क नहीं पढ़ रहा है, कि हम ती वृता से प्रिश्चे का आश्ट्रे ले सकते हैं, तो हमको हमेसा याद रखना च जास्तों में हम लोग इस material वर्ड में भौतिक जगत में बहुत ही, कमला जला, कमला जला, जीवन अटलमल, एक वश्चन सौंग में लिखता है, हर किसी का जीवन इस बहुत एक संसार में, including demi-gods, देवता लोगों कभी जीवन, कई लोग देवी देवताओं का पूजा करते ह हैं, गीता हमें भानकृष्च्छ बताते हैं, कि देवीती देवी देवताओं को लेकर के ब्रह्मा जी से लेकर के पाताल लोग तक ना क्यों पृत्वी में, हर किसी का जीवन इस तरह से है कि हमेसा कभी भी टलमल हो सकता है, पत्ते कमल के पत्ते के उपर जैसे जल होता है, इतना इनस्टेबल होता है, वैसे हमारा जीवन इनस्टेबल है, अनस्टेबल है, तो हमको चीरिसली लेना चाहिए, गंभीरता से लेना चाहिए, और उनके लिए प्रातना करिया ही, वह हमने किया ही, लेकिन हमको अपने लिए भी करना है, कि हमारी स्थिती भी बहुत कुछ कुछ अच्छी नहीं है इसलिए काफी हानी होती है वैसे समय में इसलिए बागवान को पूरना रूप से समर्पित हो जाना है इसे समय में तो स्पेशली सही बात है इस इस नहीं अच्छी आपको कुछ पूछना है था है इस उससे उनको नो ऐसे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है जगनाथ जी को नहीं जलाएं जो जगनाथ जी को जलाने के लिए गये है वह उन्होंने के वह लकड़ी को जलाएं ठीक है विग्रह के कई बार विग्रों को अटैक करके लोग तोड़ देते हैं लेकिन वह विग्रह भवान को नहीं तोड़ सकते हैं भगवान ऐसे एचिंत करते हैं लेकिन बहुते हैं जब कोई नास्तिक व्यक्ति के लिखता है उनको हानि पहुंचाने के लिए और पथर हैं तो वह किसको तोड़ रहा है चिछीज़े हैं होगी हम समझ नहीं सकते हैं तो आप बचाएंगे तो मैं बचूँगा आप नहीं बचाएंगे तो मुझे कोई भी तोड़ सकता है जिसलिए भक्तों को ध्यान रखना होता है भक्तों का चाहिए ठीक है तो आप ना करिए अपने लिए भी और उन सभी भक्तों के लिए और ऐसा यह नहीं हो रहा है इत्यास में कई बार यह हो चुका है यह सब होते रहते बहुत इक जगत ही ऐसा है जहां पर इस ने श्रीला भक्ति नहीं ठाकूर बोलते हैं इस होते हैं वह पूरी तरह से प्योर हार्टेड होते हैं उनको किसी से कोई लेना देना नहीं कोई इर्शा का बहूं कुछ नहीं हो अपने निरंतरवान की सेवा में लगे रहते हैं लगे फिर भी कुछ जो द्वेशी लोग होते हैं आश्री प्रवृति के लोग होते हैं वो लोग अन्यसिसरी आ करके भक्तों को तकलीव देता हैं परिसान करते हैं इसलिए भक्तों को यह डिटर्माइंड हो जाना चाहिए कि हम क्यों फिर इस गटिया जगत में रहें जहा वह कोशन मेरा हुए यह झाहिए पूछे है प्रभु जी मंदिर में वो संक को लेके भुमाते भगवान के सामने क्या करते हैं फाण करने के लिए पानी देता पीने के लिए पर देते पीने के लिए पानी देते है अप्र अलने के लिए तो अ श्क्रट देते हैं कि यह थिए थैंब हम आदमें हां Holz परभुजी भक्ति में दो प्रकार की रुकषवे आती हैं, रौंहरी रूप से रूपक को बाहरी रूपक्ति करने लिए, ज्यादर ज्यादर कोई ज्या कर सकता है, इस सरीर को नस्ट कर सकता है, नेसानी ज्यादर है, लेकिन अगर आंत्रिक रुकावटों को कोई overcome कर चुका है आंत्रिक रुकावटे क्या होती है अनर्थ होते हैं तो अनर्थों को पार करके अगर कोई भक्त क्रिष्ट की भक्ति में fix up हो गया है तो कोई इसको फर्क नहीं पड़ता है वो सरीर उसके पास रहे या न रहे यह सर सेवा करना है जैसे मैं गौर्ण नितायक अडेली सेवा करता हूं तो मालीजे चलते चलते अपने आश्रम से मंदिर तक जाते जाते मेरा कहीं धोती जो है किसी लोहे में कुछ है तो उससे क्या फर्क पड़ेगा मैं यूटन लूँगा वापस से जा करके इसनान करके फिर ने धोती बुर्टा पहननों गा जाके संबां करोंगा क्योंकि इंटनली मैं कन विंज्वा करों उसी प्रकार से से हैं जो इंटनली कुन्विंश्ण के आश्रम में कुईर्ण के सेवा में लगे हुए हैं कोई आखिया अटैक करके उनको मार भी देता है शरीर नश्ट हो ज इंट्रेस्टिंग बात है आप सबकों पता होना चाहिए कि भक्तों पर सरी छोड़ना मतलब कैसा होता है वक्त लोग जब सरी छोड़ते हैं उनके लिए सरी छोड़ना मतलब कि वह जाकर के सो गए पेड़ में सो गए और जैसे उठें तो देखें कि दूसरे मां के गर्व से जम ले लिया होने और कोई फर्क नहीं होता जादा लेकिन जो भक्त नहीं होते हैं जब वह सरी छोड़ते हैं तो उनको बहुत पीड़ा होती बहुत कश्ट जहलना पड़ता साथ हजार बिच्छु जो एक साथ डंक मारते हैं वह ऐसा कश्ट मिलता इमेडियेट की मृत्यो नहीं होता है जो भक्त है सिंसेर डिवोटी है किसी कारण बस एक्सिडेंटली या कोई बाहरी कारण से उसको कोई शती पहुचा दिया यह से नहीं छूड़ गया तो भगवान उसको वेट नहीं कराते तुरंत इमीडियेटली उसको नया जनम दे करके नो महीने का ही बस गै प्रणा चाते हैं लेकिन वह सरकमिस्टेंस लिए ऐसी जगे फसे होते हैं कि भक्ती नहीं कर पारें सेवा नहीं कर पारें तो भगवान केरिमिंट से वह फिर उनको नया सरीर मिलता है अच्छी जगह स्थित हो करके सेवा करते हैं बहान ने गीता में अर्जुन को यह तो आप लोग ज्यादा मतला को प्रातना करना है निश्चित रूप में दुख की बात है और इसके उपर कुछ लिया जाना चाहिए इसमें कोई शंचे नहीं है लेकिन आम को इससे लेशन मिलेना चाहिए कि हम सब के साथ भी ऐसे हैं इस अंसार में हम सब को दिर्दा पुर वीडियो सब मत देखें वही चीज डिसकेशन बार बार उसमें चलता रहेगा अनेसेसरी बेटर है आपका टाइम आप लगाए भगवान से प्रात्ना करें उन भक्तों के लिए और खुद भी भक्ती में आगे बढ़िए और नाम जब करें सेवा करें ठीक है